हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आपका अपने YouTube channel O2ndigitaleducation में। मैं आपका मैथ्स टीचर ललित कुमार। आज हम लेकर के आए हैं क्लास 11th चैप्टर 3 Trigonometry की एक्सरसाइज 3.3 का बेटा सेकंड पार्ट, 3.3 का सेकंड पार्ट। तो आइए देखते हैं इस पार्ट में हमें क्या कवर करना है। ये है आपकी एक्सरसाइज 3.3, एक्सरसाइज 3.3 जिसके हम पढ़ने जा रहे हैं क्वेश्चन नंबर 12, क्वेश्चन नंबर 12। तो बेटा इस क्वेश्चन नंबर 12 को करने से पहले एक बार हम ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटी जो है उनका क्विक रिकैप करते हैं, क्योंकि यदि आपको वो फॉर्मूले लर्न नहीं है तो हम ये क्वेश्चन सॉल्व नहीं कर पाएंगे। तो इस तरफ बेटा मैं पहले आपको कुछ क्वेश्चन वो है फॉर्मूले उन्हें लर्न कराता हूँ। तो हमने बात की थी बेटा साइन ए प्लस बी, इससे पहले जो हमने क्वेश्चन सॉल्व किए थे वो क्वेश्चन थे आपके sine A plus B, sine A minus B, cos A plus B और कॉस ए माइनस बी वाले फॉर्मूले के। इसके अलावा इन क्वेश्चंस में आपकी क्लास टेंथ वाली identity sine square theta plus cos square theta is equal to one, sec square theta minus tan square theta is equal to one and cosec square theta minus cot square theta is equal to one. इन आइडेंटिटीज से बनने वाली अदर आइडेंटिटीज जो हैं उनका भी यूज हमने किया था। तो यहाँ हम पढ़ने जा रहे हैं sine C minus sine D वाले फॉर्मूले, sine C minus sine D या sine C plus sine D. तो सबसे पहले बात करते हैं बेटा sine C plus sine D की। तो sine C plus sine D का फॉर्मूला क्या होता है बेटा? ये फॉर्मूला आपका होता है two sine C plus D by two into cos C minus D by two. इसका मतलब क्या है बेटा, यदि आपके पास साइन सी और साइन डी, सी और डी क्या है यहाँ पे आपके एंगल्स हैं, तो वो इस तरह से वर्क करेगा कि two sine C plus D upon two, यानी कि दोनों एंगल्स को जोड़ करके हाफ कर देगा, into cos C minus D by two, यानी कि दोनों एंगल्स के डिफरेंस है, फिर उसको भी क्या है वो डिवाइड कर देगा 2 को। इसके बाद यदि बात की जाए बेटा sine C minus sine D, sine C minus sine D, तो बेटा जिसका फॉर्मूला आपका होगा two cos C plus D by two into sine C minus D by two. ये हो गए बेटा आपके sine C plus sine D और sine C minus sine D वाले फॉर्मूले। इसके अलावा ये फॉर्मूले आपके कॉस में भी आते हैं, cos C plus cos D, cos C plus cos D is equal to two cos C plus D by two into cos C minus D by two. Okay बेटा, और cos C minus cos D, तो ये फॉर्मूला आपका कुछ इस तरह से होगा बेटा, two sine C plus D by two into sine D minus C by two. ये थोड़ा बेटा डिफरेंट है बाकी अदर से, सब में क्या है C plus D by two, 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 चारों फॉर्मूलों में। बाद में क्या है C minus D by two, C minus D by two, C minus D by two, but cos C minus cos D वाले फॉर्मूले में क्या होता है sine D minus C by two आपको करना होता है। यदि आपको ये डी माइनस सी नहीं करना है तो इस फॉर्मूले को मैं कुछ ऐसे लिख सकता हूं, minus two sine C plus D by two into sine C minus D by two. Okay बेटा, यदि उसी फॉर्म में लेके आना है तो हमें क्या है इस फॉर्मूले में माइनस लेके चलना है। तो आइए देखते हैं हम इस क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 12 को, जिसमें दिया हुआ है prove that sine square six x minus sine square four x is equal to sine two x into sine ten x, sine two x into sine ten x. तो बेटा देखते हैं इसका solution. We have L H S, हमारे पास बेटा इस क्वेश्चन की जो एल एच एस है वो है which is equal to sine square six x minus sine square four x. अब हमने देखा बेटा ये आपका sine square six x minus sine square four x किस फॉर्म का है बेटा, ये है आपका A square minus B square वाली फॉर्म में, और जिसके फैक्टर्स होते हैं आपके ए प्लस बी और ए माइनस बी। ओके बेटा, तो हम क्या करेंगे इस एल एच एस को टू पार्ट्स में डिवाइड कर देंगे, sine six x plus four x sine six x plus sine four x into sine four sine six x sine six x minus sine four x. Okay बेटा, अब आप देखिए ये जो मैंने यहाँ पे आइडेंटिटी लिखी हुई है उन आइडेंटिटी से मैच कर रहा है। Sine six x.
plus sine four x, ये हो गया आपका प्लस वाला sine C plus sine D, और ये हो गया sine C minus sine D वाला फॉर्मूला। इट मीन्स बेटा इसमें आपके ये दोनों फॉर्मूले लग रहे हैं, ये वाला और ये वाला फॉर्मूला। तो दोनों फॉर्मूले को इंप्लीमेंट करते हैं हम इसमें। Sine C plus sine D जो आपका होगा वो होगा बेटा टू साइन, यहाँ पे सी जो है बेटा एंगल आपका वो है, ये सी है और ये डी है, यहाँ पे ये सी का काम करेगा और ये डी का काम करेगा। तो two sine, two sine six x plus four x upon two into cos six x minus four x upon two. Okay बेटा, ये हो गया आपका ये वाला ब्रैकेट सॉल्व। और sine C minus sine D की अगर बात करें इनटू ये वाला फॉर्मूला बनेगा बेटा sine C minus sine D which is equal to two cos six x plus four x upon two into sine six x minus four x upon two. Okay बेटा, अब देखते हैं इसमें आगे क्या करना है आपको। ये two into sine six x plus four x, ये हो गया बेटा आपका ten x, ten x upon two, it means five x, it means five x into cos six x minus four x आपका two x upon two, two x upon two, it means बेटा आपका बचेगा यहाँ पर x into two cos six x plus four x upon two, it means ten x upon two, which is equal to five x into sine six x minus four x, which is equal to two x, two x upon two, it means बेटा साइन एक्स आपका हो जाएगा। अब आपको क्या है, यहाँ से बेटा पेयर बनाने हैं, सेम सेम एंगल्स के पेयर बनाने हैं। साइन भी फाइव एक्स और कॉस एक्स भी फाइव एक्स आप ले लीजिए। तो मैंने क्या किया बेटा, यहाँ पर टू साइन फाइव एक्स, देखिए बेटा मल्टीप्लीकेशन में है सारी टर्म्स, किसमें है, मल्टीप्लाई में है सारी टर्म्स। तो मैंने क्या किया, two into sine five x और यहाँ से ले लिया आपका cos five x, cos five x. इसी तरह से बेटा मैंने एक दूसरा कॉम्बिनेशन बना दिया, two sine x, two sine x into cos x, into cos x. तो बेटा ये वाला फाइव एक्स मैंने इस फाइव एक्स के साथ दे दिया और ये वाला कॉस एक्स मैंने इस वाले साइन एक्स के साथ पहुंचा दिया। तो यहाँ हम देखेंगे हमारे पास two sine five x into cos five x into two sine x into cos x. तो बेटा ये भी अपने आप में क्या है, आपका फॉर्मूला है साइन टू ए का। साइन टू ए का फॉर्मूला है जो होता है Sine two x is equal to two sine x into cos x, two sine x into cos x. It means बेटा यहाँ पे एंगल है आपका, सिंगल एंगल है। यदि two sine x into cos x है तो वो साइन के साथ डबल एंगल हो जाता है। कितना हो जाता है? डबल एंगल। और ये फॉर्मूले बोले जाते हैं बेटा डबल एंगल्स के फॉर्मूले। कौन से एंगल बोले जाते हैं? ये डबल एंगल फॉर्मूला इसे बोलते हैं। तो इस तरह से बेटा मैं इसको लिख सकता हूं sine five x into cos five x into two को, ये जो फाइव एक्स है इसका डबल हो जाएगा। कितना हो जाएगा बेटा? डबल हो जाएगा और ये कंप्लीट बन जाएगा आपका साइन फाइव टू जा ten x, sine ten x into ये two sine x cos x, two, two sine x into cos x आपका बन जाएगा sine two x, sine two x. और यही बेटा आपको प्रूफ करना था, sine two x into sine ten x, sine two x into ten x. इसको आप सीक्वेंस में कर दीजिए तो ये आपका हो गया sine two x into sine ten x और ये ही है आपकी right hand side. I hope कि बेटा आपको समझ में आया होगा। अगर आपको ये आइडेंटिटीज लर्न है, ये फॉर्मूले आपको लर्न है, तो आप ये क्वेश्चंस को बहुत इजी वे में कर सकते हो। ओके बेटा, नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं हम अपने क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर थर्टीन, क्वेश्चन नंबर थर्टीन ये रहा बेटा आपका क्वेश्चन नंबर थर्टीन। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है prove that cos square two x into cos square c x six x which is equal to sine four x into sine eight x. तो बेटा आइडेंटिटी हमें याद है, हमें बस इसका सॉल्यूशन करना है। तो हम लेते हैं इस क्वेश्चन के सॉल्यूशन में, तो हम बेटा लेफ्ट हैंड साइड लेते हैं इस क्वेश्चन की। L H S is equal to cos square two x into cos square six x, cos square six x, जो आपका आएगा बेटा sine four x into sine eight x. तो हमें क्या करना है बेटा यहाँ पर इस कॉस स्क्वायर टू एक्स और कॉस स्क्वायर सिक्स एक्स को, इसमें हमें क्या करना है बेटा, शायद इसमें कोई मिस्टेक है, ये शायद इसमें माइनस लगा हुआ होगा कॉस टू एक्स। एक मिनट देखते हैं बेटा इस क्वेश्चन को। इस क्वेश्चन में बेटा मुझे मिस्टेक लग रही है।
इस क्वेश्चन में cos square two x into cos square six x, तो ये आपका हो जाएगा बेटा trigonometry, trigonometry exercise 3.3 question number 13, question number 13।
Hello friends, exercise.
जी बेटा बिल्कुल ठीक है, ये आपका cos square two x minus cos square c x six x, यहाँ पे क्या है बेटा माइनस है, इसमें क्या है यहाँ पे माइनस है, तो ये है आपका cos square two x minus cos square six x, cos square six x. तो बिल्कुल जैसे हमने पहले क्वेश्चन किया था बिल्कुल ऐसे ही हम इसको करेंगे। तो यहाँ पे ये क्या हो गया बेटा आपका a square minus b square वाला फॉर्मूला बन रहा है। इस कॉस स्क्वायर टू एक्स को मैं लिख सकता हूं बेटा कॉस एक्स का स्क्वायर कॉस टू एक्स का स्क्वायर, क्या लिख सकता हूं बेटा कॉस टू एक्स का स्क्वायर माइनस ये आपका हो जाएगा कॉस सिक्स एक्स का स्क्वायर, कॉस सिक्स एक्स का स्क्वायर हो जाएगा बेटा। थोड़ा पेन चेंज करते हैं, विच इज इक्वल टू ये आपका बन जाएगा बेटा cos two x plus cos six x into cos two x minus cos six x. A plus B into A minus B की फॉर्म में बेटा हमने इसको कन्वर्ट कर लिया है। अब जैसा कि हमने अभी थोड़ी देर पहले फॉर्मूले लिखे थे cos C plus cos D और cos C minus cos D, तो बेटा cos C plus cos D का जो फॉर्मूला था वो था आपका two cos C plus D by two into cos C minus D by two. But cos C minus cos D में क्या था, साइन साइन आ रहा था, sine two sine C plus D by two into sine D minus C by two. तो बेटा इंप्लीमेंट करते हैं दोनों फॉर्मूलों को, तो ये आपका काम करेगा, यहाँ पर ये करेगा बेटा सी, ये आपका डी, ये आपका सी है और ये आपका डी है, which is equal to two cos C two x plus six x by two into cos C, C means हो गया बेटा आपका two x minus six x by two, one bracket में बेटा ये हो जाएगा एंड सेकेंड ब्रैकेट में आपका आएगा two sine Two x plus six x by two into into sine six x minus two x by two. D minus C हो जाएगा बेटा, क्या हो जाएगा? D minus C by two which is equal to, तो ये हुआ बेटा आपका two cos six plus two आपका हो जाएगा eight x, eight x by two आपका हो गया four x, four x into cos two x minus six x, तो बेटा आपका बचेगा माइनस का four x, minus four x upon two, it means minus two x, minus two x. Okay बेटा, तो ये वाला ब्रैकेट इस तरह से सॉल्व किया एंड सेकंड ब्रैकेट को देखते हैं, two sine six x plus two x, eight x, eight x upon two, it means बेटा आपका साइन फोर एक्स आ जाएगा into sine six x minus two x आपका बेटा फोर एक्स आएगा। यहां पर क्या आएगा बेटा? फोर एक्स आएगा। Sine six x D minus C six four आएगा बेटा, और फोर डिवाइडेड बाई टू आपका आ जाएगा टू एक्स, टू एक्स आ जाएगा। अब इस तरह से हमने देखा बेटा, ये आपका कॉम्बिनेशन बनेगा two cos four x into cos minus x, cos minus x होता है बेटा, कॉस माइनस एक्स जो होगा वो आपका कॉस एक्स होता है। क्या होता है बेटा? कॉस एक्स होता है। फोर्थ क्वाड्रेंट का एंगल है, कौन से क्वाड्रेंट का एंगल है? फोर्थ क्वाड्रेंट का एंगल है। और यदि फोर्थ क्वाड्रेंट में आपका साइन लाई करता बेटा, साइन माइनस एक्स क्या होता है? माइनस साइन एक्स होता है। ओके बेटा, तो इस तरह से हम क्या करेंगे, कॉस माइनस टू एक्स आपका कॉस टू एक्स हो जाएगा, positive cos two x, cos two x, one bracket बेटा, दूसरे ब्रैकेट में क्या है आपका two sine four x into sine two x. अब हम इसे क्या है बेटा, इनको थोड़ा सेपरेट करेंगे जैसे हमने पहले क्वेश्चन में किए थे, क्योंकि हमें फॉर्मूला बनाना है साइन टू ए का। किसका बेटा? साइन टू एक्स का फॉर्मूला बनाना है। साइन टू एक्स आपका होता है two sine x into cos x. इस फॉर्मूले की फॉर्म में हमें ये लेकर के आना है। तो मैंने क्या किया बेटा, two sine four x, two sine four x और कॉस एक्स ले लिया बेटा मैंने यहां से, into cos four x, one bracket आपका ये बन गया एंड अनदर ब्रैकेट आपका बनेगा बेटा two sine two x, two sine two x into cos two x into cos two x. तो इस तरह से बेटा ये आपका बन गया formula two sine x into cos x, जिसमें आपको क्या करना है, ये हो जाएगा आपका फोर टू जा एट, साइन एट एक्स, और ये वाला बन जाएगा बेटा आपका sine four x, sine four x. अब देखिए आप अपनी राइट हैंड साइड को जो है sine four x into sine eight x, तो इससे थोड़ा सा और ठीक कर लीजिए। ये आपका हो जाएगा बेटा sine four x into sine eight x, और ये ही है आपकी राइट हैंड साइड। इस क्वेश्चन को भी हमने बिल्कुल ऐसे ही किया है बेटा जैसे हमने क्वेश्चन किया था क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, जिसमें आपकी आइडेंटिटी लगी sine C plus sine D, sine C minus sine D, cos C plus cos D, cos C minus cos D. तो बेटा चारों आइडेंटिटी या चारों फॉर्मूले जो हैं उनको अच्छी तरह से लर्न करने के बाद इसमें हमारे फॉर्मूले लग रहे हैं डबल एंगल के, जैसे sine two x is equal to two sine x into cos x. इसके अलावा हमारे कॉस के भी फॉर्मूले होते हैं, cos two x is equal to cos square A cos square x minus sine square x. इसके अलावा बेटा और फॉर्मूला होता है कॉस टू एक्स का, जो है आपका two cos square x minus one, और एक फॉर्मूला है बेटा one minus sine square x. इसके अलावा एक कॉस टू एक्स और साइन टू एक्स का बेटा टेन में भी फॉर्मूला होता है। किसमें होता है फॉर्मूला? टेन में भी फॉर्मूला होता है। जब कोई क्वेश्चन आएगा उस समय हम उसको लिखेंगे। तो बेटा फॉर्मूले आप अपने अलग एक पेज पर सेपरेट लिखते रहिए कि Trigonometry में हमें कौन-कौन से फॉर्मूले इंप्लीमेंट करने हैं। ओके बेटा, और इन फॉर्मूलोज को लर्न भी करते रहना। नेक्स्ट हम बढ़ते हैं अपने next, next question, question number fourteen. Question number fourteen है बेटा ये रहा, prove that sine two x plus two sine four x plus sine six x which is equal to four cos square x into sine four x. तो बेटा हमें जो भी वर्क करना है वो करना है लेफ्ट हैंड साइड को। तो लेते हैं इस क्वेश्चन की लेफ्ट हैंड साइड है बेटा L H S which is equal to, तो एल एच एस को बेटा मैं इस तरह से अरेंज करूंगा कि हमारी आइडेंटिटी वहां पे यूज हो जाए, हमारी, हमारा फॉर्मूला वहां पे इंप्लीमेंट हो। तो मैंने क्या किया बेटा, मैंने साइन सिक्स एक्स को पहले लिखा, मैंने लिखा बेटा sine six x plus sine two x plus sine two x, और बेटा टू साइन फोर एक्स को मैंने बाद के लिए छोड़ दिया सर, टू साइन फोर एक्स। इन दोनों को मैंने साथ क्यों लिया है, क्योंकि मैं यहाँ पे sine C plus sine D का फॉर्मूला इंप्लीमेंट करने वाला हूं इसमें। तो कर दीजिए बेटा इसमें sine C plus sine D का formula two sine six x plus two x upon two into cos six x minus two x upon two. Okay बेटा, plus two sine four x plus two sine four x which is equal to, तो बेटा ये आपका हो गया two sine six, six x plus two x, eight x, eight x upon two, eight x upon two का मतलब है बेटा ये आपका हो गया four x into cos six x minus two x, या ये आपका हो जाएगा बेटा six x minus two x आपका बचेगा फोर एक्स, और फोर एक्स अपॉन टू आपका हो जाएगा बेटा two x. Okay, plus two sine four x plus two sine four x. अब यहां से हमने देखा बेटा two sine four x common है, टू साइन एक्स क्या है बेटा यहाँ पे कॉमन है, टू साइन फोर एक्स यहाँ भी है और टू साइन फोर एक्स यहाँ भी है। इट मीन्स मैंने टू साइन फोर एक्स ले लिया कॉमन, तो क्या बचेगा बेटा यहाँ बचा आपका cos two x, cos two x plus one बचेगा आपका यहाँ पर, यहाँ बचा आपका one which is equal to, अब आप देखिए राइट हैंड साइड में साइन फोर एक्स आपको चाहिए, क्या चाहिए बेटा साइन फोर एक्स आपको चाहिए, तो साइन फोर एक्स मिल गया टू, और हमें क्या चाहिए बेटा फोर चाहिए, तो हमें एक टू भी चाहिए, तो मैंने क्या किया two sine four x into, तो अभी थोड़ी देर पहले मैंने आपको क्या बताया था बेटा, एक कॉस टू एक्स का फॉर्मूला बताया था, कॉस टू एक्स का फॉर्मूला बताया था जो होता है cos square x minus sine square x. Okay बेटा, एक तो फॉर्मूला ये होता है, और एक फॉर्मूला होता है कॉस में, और एक फॉर्मूला होता है साइन में, और एक होता है टेन में फॉर्मूला। तो हमें यहाँ पर इस वन को कैंसिल करने के लिए क्या करना पड़ेगा बेटा, कॉस वाला फॉर्मूला लेना है जो होता है two cos square x minus one, two cos square minus one. तो कॉस टू एक्स की जगह बेटा मैंने पुट कर दिया two cos square x minus one, और बेटा ये प्लस वन यहाँ पर है ही। इस तरह से देखो क्या हुआ, प्लस वन से आपका माइनस वन कैंसिल हो गया, प्लस वन से आपका, प्लस वन से आपका बेटा माइनस वन कैंसिल हो गया, तो ये आपका हो जाएगा टू टू जा फोर, टू टू जा फोर, और cos square x, cos square x into sine four x, into sine four x, और ये ही है बेटा आपकी right hand side, and then we can say that left hand side is equal to right hand side. और यही करना होता है बेटा हमें आपके ट्रिग्नोमेट्री के क्वेश्चंस में, हमको लेफ्ट हैंड साइड को राइट हैंड साइड के इक्वल प्रूफ करना होता है। तो बेटा कितने इजी वे में फॉर्मूले यदि हमें लर्न है, क्या यदि फॉर्मूले हमें लर्न है, हर आइडेंटिटी पर हमारी कमांड है, बिल्कुल स्टेप वाइज बिल्कुल कूल माइंड से यदि हम क्वेश्चन को देखेंगे तो ट्रिग्नोमेट्री में ऐसा कोई क्वेश्चन नहीं है कि हमसे वो रह जाएगा। कॉस टू एक्स का हो गया बेटा एक फॉर्मूला, मैंने आपको साइन में भी one minus two sine square x, one minus two sine square x. Okay बेटा, इसी तरह से यदि बात की जाए तो आपका टेन टू ए का भी फॉर्मूला होता है, टेन टू ए का भी फॉर्मूला होता है बेटा, लेकिन जब आवश्यकता पड़ेगी तब देखेंगे उसको। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं हम अपने नए question, question number fifteen, question number fifteen, question number fifteen है बेटा आपके सामने, cot four x, cot four x into sine five x plus sine three x which is equal to cot x sine five x minus sine three x. Okay बेटा, तो हमें क्या करना है, लेफ्ट हैंड साइड को सॉल्व करना है। L H S is equal to, तो cot four x, cot four x into यहाँ पे आपका हो गया बेटा sine C plus sine D का formula, sine C plus sine D का फॉर्मूला। तो मैं यहाँ पे पहले एल एच एस लिख लेते हैं बेटा, sine five x plus sine three x, sine three x which is equal to, तो बेटा ये आपका हो गया कॉट फोर एक्स, क्योंकि कॉट फोर एक्स का तो हमारे पास कोई फॉर्मूला ही नहीं है, बस हम कॉट फोर एक्स को किसमें कन्वर्ट कर सकते हैं, cos four x upon sine four x. Cot four x को हम कन्वर्ट कर सकते हैं बेटा, कॉट थीटा होता है या कॉस एक्स, कॉट एक्स होता है cos x upon sine x. तो इसको बाद में देखेंगे हमें इसका क्या करना है। फिलहाल मैं यहाँ लगाने जा रहा हूँ sine C plus sine D का फॉर्मूला, जो होता है two sine five x plus three x by two into cos five x minus three x upon two. Okay बेटा, which is equal to cot four x into two sine five plus three eight x हो जाएगा, एट एक्स अपॉन टू आपका बेटा फोर एक्स हो गया, into cos five minus three two x, two x upon two आपका बेटा एक्स हो जाएगा। क्या हो जाएगा, एक्स हो जाएगा। अब हम क्या करेंगे, इस कॉट फोर एक्स को आप खोल दीजिए। कॉट फोर एक्स आपका होता है बेटा cos four x upon sine four x, sine four x, क्योंकि बेटा आप हमारे इंट्रोडक्शन वीडियो देखना, वहां मैंने आपको बताया था जो साइन थीटा होता है वो होता है one upon cosec theta, one upon cosec theta. अब क्योंकि यहाँ पे बेटा हम फंक्शंस की बात कर रहे हैं तो हम इनको थीटा ना लेकर के हम लेंगे इनको फंक्शन।
It means sine x is equal to cosec x होता है। और यदि बात की जाए कॉसेक एक्स की, कॉसेक एक्स जो होता है आपका one upon sine theta, one upon sine theta. इसी तरह से आपका बेटा कॉस एक्स जो होता है, जो आपका बेटा साइन एक्स, कॉसेक एक्स होता है आपका one upon sec x, and हम कह सकते हैं कि सेक एक्स जो होता है आपका वो होता है वन अपॉन कॉस एक्स। इसी तरह से यदि बेटा टेन एक्स की बात की जाए तो टेन एक्स होता है आपका sine x upon cos x, और टेन एक्स जो होता है बेटा, टेन एक्स जो होता है वो होता है one upon cot x, one upon cot x. It means यदि बात की जाए कॉट एक्स की, कॉट एक्स तो वो होता है one upon tan x, one upon tan x. तो यहाँ मैंने क्या किया बेटा, वन अपॉन टेन एक्स को ओपन कर दिया, साइन एक्स और कॉस एक्स आपका चला जाएगा ऊपर कॉस एक्स। तो इस तरह से बेटा कॉस एक्स जो होता, कॉट एक्स जो होता है वो होता है cos x upon sine x. मैंने उसको ओपन कर दिया cos x upon sine four x into two sine four x into cos x. तो बेटा साइन फोर एक्स से साइन फोर एक्स कट हो गया, साइन फोर एक्स से साइन फोर एक्स कट हो गया। अब आपके पास क्या बचा बेटा, एक तो बचा आपके पास टू और two into cos four x into cos x, cos four x into cos x. अब बेटा ये हमारी लास्ट स्टेप है। अब इसमें ना तो कोई फॉर्मूला लग रहा है, ना तो इसमें कोई फॉर्मूला लग रहा है और ना ही हम इसको इससे आगे सॉल्व कर सकते हैं। ओके बेटा, अब क्या है इसमें हमें राइट हैंड साइड को सॉल्व करना पड़ेगा। क्या करना पड़ेगा, राइट हैंड साइड को सॉल्व करना पड़ेगा और उसे two cos four x into cos x लेकर के आना पड़ेगा। तो आइए करते हैं इसकी राइट हैंड साइड को सॉल्व। तो राइट हैंड साइड में है बेटा आपका cot x into sine five x minus sine three x. It means sine C minus sine D का फॉर्मूला आपको यहाँ पे बेटा इंप्लीमेंट करना है। तो देखते हैं इस क्वेश्चन को, इस क्वेश्चन की राइट हैंड साइड। तो राइट हैंड साइड है बेटा R H S which is equal to cot x into sine five x minus sine three x. Okay बेटा, तो कॉट फोर एक्स को मैं ओपन कर सकता हूं यहाँ पे आपका cos x upon sine x into sine C minus sine D आपका हो जाएगा बेटा two cos C plus D five x plus three x eight x eight x upon two आपका हो जाएगा बेटा ये four x into sine five x minus three x आपका हो जाएगा बेटा two x and two x upon two आपका हो जाएगा साइन एक्स। ओके बेटा, तो यहाँ आपका साइन एक्स से साइन एक्स कैंसिल हो गया और क्या बचेगा आपका two into cos four x into cos x. तो बेटा देखिए आप दोनों साइड, लेफ्ट हैंड साइड और right hand side, two cos four x into cos x हमने प्रूफ कर दी and then we can say that L H S is equal to R H S और लिख देंगे बेटा वेरीफाइड। हमने वेरीफाई कर दी कि लेफ्ट हैंड साइड आपकी राइट हैंड साइड के इक्वल है। नेक्स्ट बढ़ते हैं हम अपने अगले क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, तो ये रहा बेटा question number sixteen, cos nine x minus cos five x upon sine seventeen x minus sine three x which is equal to minus sine two x upon cos ten x. Okay बेटा, तो कुछ भी नहीं है, हमारे वही फॉर्मूले यहाँ पे इंप्लीमेंट होने जा रहे हैं, sine C plus sine D, sine C minus sine D, cos C plus cos D and cos C minus cos D. तो लिखते हैं L H S of this question, L H S which is equal to, तो ये है बेटा आपका cos nine x minus cos five x upon sine seventeen x minus sine three x. Okay बेटा, विच इज इक्वल टू, आप देखिए न्यूमिरेटर अपॉन डेनोमिनेटर, न्यूमिरेटर में cos C minus cos D है और नीचे sine C minus sine D है। तो मैं बेटा यहाँ पे इंप्लीमेंट कर रहा हूं इस फॉर्मूले का, cos C minus cos D में साइन आता है two sine nine x plus five x upon two into sine D minus C, D minus C it means बेटा आपका five x minus nine x upon two हो जाएगा। ओके बेटा, five x minus nine x upon two हो जाएगा। And next sine C minus sine D का फॉर्मूला है बेटा two cos seventeen x plus three x upon two into इंटू आपका बेटा इसमें आएगा sine C minus sine D में यहाँ पे साइन आएगा sine seventeen x minus three x upon two. Okay बेटा, अब यहाँ हमने देखा टू से टू कैंसिल हो गया, टू से टू कैंसिल हो गया, विच इज इक्वल टू, अब आप देखिए बेटा ये बना आपका sine nine x and five x, fourteen x, fourteen x upon two, तो ये आपका हो जाएगा बेटा सेवन एक्स, कितना हो जाएगा सेवन एक्स इंटू ये आपका हो जाएगा बेटा sine minus five x minus nine x, ये हो जाएगा बेटा फोर एक्स माइनस का फोर एक्स अपॉन टू आपका minus two x, minus two x हो गया। और इन डेनोमिनेटर कॉस सेवनटीन और प्लस थ्री, ये आपका बेटा ट्वेंटी एक्स हो गया, ट्वेंटी एक्स अपॉन टू, तो ये आपका हो जाएगा टेन एक्स, कितना हो जाएगा बेटा टेन एक्स इंटू ये आपका बनेगा बेटा sine seventeen minus three it means fourteen x upon two, तो ये आपका हो गया बेटा seventeen x fourteen four it mean बेटा सेवन एक्स हो गया, कितना हो गया सेवन एक्स हो गया। तो इस तरह से हमने देखा बेटा यहाँ पर ये सेवन एक्स से सेवन एक्स कट हो गया, सेवन एक्स से सेवन एक्स कट हो गया और हमारे पास बचा साइन माइनस एक्स। तो बेटा इससे पहले मैंने आपको बताया था अगर कॉस माइनस एक्स होता है इट मीन्स ये आपके फोर्थ क्वाड्रेंट का एंगल है और तो ये आपका आ जाएगा कॉस पॉजिटिव होकर के मिलेगा। यदि आपका साइन माइनस एक्स हो जाता है तो माइनस साइन एक्स आपको यहाँ पे मिलेगा इन फोर्थ क्वाड्रेंट। तो यहाँ बेटा हमें मिल जाए, मिलने वाला है two minus minus sine two x, minus बाहर आ जाएगा और बेटा आपका sine two x upon cos ten x, cos ten x. और बेटा यही हमें प्रूव करना था, minus sine two x upon cos ten x, या इसको ऐसे भी लिख सकते हैं minus sine two x into cos ten x ऊपर जाकर के आपका हो जाएगा sec ten x, sec ten x. And बेटा यही आपकी राइट हैंड साइड है जो हमने आंसर निकाला है minus sine two x upon cos four x, but इसको हम इस तरह से भी लिख सकते हैं minus sine two x into sec ten x. तो नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं बेटा हम अपने क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, क्वेश्चन नंबर सेवनटीन। तो बेटा क्वेश्चन नंबर सेवनटीन आपके सामने है, कुछ भी नया नहीं है बेटा, sine C plus sine D upon cos C plus cos D, जो आपको प्रूव करना है टेन फोर एक्स। तो देखते हैं बहुत जल्दी से इस क्वेश्चन को। ये है आपकी एल एच एस, Left hand side which is equal to बेटा sine five x plus sine three x upon cos five x plus cos three x plus cos three x which is equal to बेटा sine C plus sine D two sine five x plus three x upon two, five x plus three x upon two, eight x upon two, it means बेटा फोर एक्स आपका आ गया into sine C plus sine D में साइन इंटू दूसरी टर्म होती है बेटा cos five x minus three x, two x, two x upon two, it means बेटा कॉस एक्स हमें मिल गया। Cos C plus cos D में आप आ जाइए, two cos five plus three eight, eight divided by two, it means बेटा four x and five into cos ही आएगा बेटा, sine C sine cos, cos cos ही रहेगा आपका, और ये हो जाएगा आपका cos five x minus three x, two x, two x upon two आपका बेटा एक्स आ जाएगा। तो यहाँ हमने देखा आपका कॉस एक्स से cos x cancel and two से टू कट हो गया बेटा, sine x upon four x, sine x sine four x upon cos four x, जो आपका बन जाता है tan four x, tan four x which is equal to R H S. Then we can say that left hand side is equal to right hand side. Okay बेटा, इससे पहले मैं आपको समझा चुका हूं कि जो tan x होता है आपका वो होता है sine x upon cos x. बहुत ही इजी क्वेश्चन है बेटा, बहुत ही इजी क्वेश्चन है। आगे बढ़ते हैं हम अपने क्वेश्चन नंबर 18, क्वेश्चन नंबर 18। तो prove that sine x minus y upon cos x plus y is equal to tan x, tan x minus tan y. शायद देखते हैं क्या आप मिस्टेक लग रही है बेटा मुझे यहाँ पर, देखते हैं ये मिस्टेक है या क्या है। तो हम लेफ्ट हैंड साइड लेते हैं इसकी, left hand side is equal to sine x minus sine y upon cos x plus cos y. तो बेटा डायरेक्ट आपको फॉर्मूला इंप्लीमेंट करना है, sine C minus sine D upon cos C plus cos D. तो sine C minus sine D में क्या होता है बेटा, two cos x plus y by two into sine x minus y by two. Okay बेटा, upon cos C plus cos D में होता है आपका two cos x plus y by two into cos x minus y by two. तो यहां हमने देखा बेटा टू से टू can to कट गया, अब cos x plus y by two से cos x plus y by two cut हो गया, which is equal to sine x minus y by two और cos x minus y by two which is equal to आपका हो जाएगा बेटा tan x minus y by two. और ये ही है बेटा आपकी राइट हैंड साइड। इसका मतलब हमारे क्वेश्चन में मिस्टेक नहीं थी, इसमें बस थोड़ा सा ये फर्क है कि ये हमें बेटा कुछ इस तरह से लिखना था, tan x minus y by two, x minus y by two, इस तरह से। इट मीन्स इसको हम लिख सकते हैं बेटा tan x minus y by two. और यही हमें क्या करना था बेटा इसमें, यही हमें प्रूफ करना था, tan x minus y by two. तो इस तरह से बेटा हमने क्वेश्चन नंबर 18 भी कंप्लीट किया। आगे बढ़ते हैं हम अपने नए क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 19। तो ये रहा बेटा क्वेश्चन नंबर 19, इसकी एल एच एस सॉल्व करते हैं। Sine x plus sine three x plus sine three x upon cos x plus cos three x, cos three x. तो कुछ नहीं है बेटा, sine C plus sine D का फॉर्मूला आप इसमें इंप्लीमेंट कर दीजिए और नीचे आप cos C plus cos D का फॉर्मूला इंप्लीमेंट कर दीजिए, आपको R H S tan two x यहाँ पे मिल जाएगा। तो करते हैं बेटा sine C plus sine D को इंप्लीमेंट। तो sine C plus sine D होता है two sine, two sine C plus D by two, C plus D by two into cos C minus D by two. Okay बेटा, और नीचे आपका डेनोमिनेटर में है sine cos C plus cos D, जिसका फॉर्मूला होता है two cos C plus D. ये बेटा थ्री एक्स है, यहाँ पर कितना एक्स है, ये थ्री एक्स है, कॉस थ्री एक्स। तो ये हो जाएगा बेटा three x upon two into cos three x, cos x minus three x, cos x minus three x upon two. Okay बेटा, अब यहां से हमने देखा टू से आपका टू कट, टू कट हो जाएगा, टू से टू कट हो गया। और यदि बात की जाए बेटा sine four x upon two, तो ये आपका हो जाएगा sine two x into cos minus में आएगा बेटा minus two x upon two, it means minus x, and denominator cos four x upon two, it means बेटा टू एक्स। और यदि बात की जाए बेटा कॉस Minus two x by two it means minus x. तो बेटा यहाँ आपका कॉस, कॉस माइनस एक्स से कॉस माइनस एक्स कट हो गया और यहाँ बचा आपका sine two x upon cos two x, और जो कि इक्वल होता है बेटा आपके टेन टू एक्स की, टेन टू एक्स, और वही है आपकी राइट हैंड साइड। इस तरह से हमने ये question L H S is equal to R H S दोनों तरह से बेटा प्रूफ कर दिया। इस क्वेश्चन की लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड दोनों कैसी आ गई, इक्वल। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं अपने क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी। तो देखते हैं बेटा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी की लेफ्ट हैंड साइड को L H S is equal to sine x minus sine three x upon sine square x minus cos square x. Okay बेटा, तो इसको मैं कुछ इस तरह से लिख सकता हूं, sine x minus sine three x, sine three x upon sine square x minus cos square x. आपका दो ब्रैकेट बन जाएंगे बेटा, एक तो sine x plus cos x और एक बन जाएगा बेटा sine x minus cos x, sine x minus cos x. Okay बेटा, तो ये हो गया आपका sine x minus sine three x और नीचे है आपका sine square x minus cos square x. तो इस तरह से बेटा हमने ये देखा। अब हमें क्या है, इसमें फॉर्मूला इंप्लीमेंट कर देना है, sine C minus sine D जो इक्वल हो जाएगा बेटा two cos x plus three x, it means four x upon two. तो ये आपका हो जाएगा बेटा two x into sine x minus three x, यानी कि साइन आपका माइनस का आएगा, minus, minus two x upon two, it means बेटा माइनस एक्स मुझे यहां से मिल गया, upon sine C plus sine, sine x plus cos x, ये क्या हो गया बेटा साइन सी प्लस, इसमें हमें क्या करना है बेटा, इसको हमें दूसरी आइडेंटिटी में यूज करना है। ये जो मैंने इसको दो ब्रैकेट में ब्रेक किया है, इसको यदि मैं इस तरह से करूं, देखना इसके बेटा मैं क्या करूं, माइनस कॉमन लेता हूं यहां पर, तो कॉस स्क्वायर आपका पहले आ जाएगा, कॉस स्क्वायर एक्स प्लस हो जाएगा और माइनस हो जाएगा आपका साइन स्क्वायर एक्स। ओके बेटा, cos square x minus sine square x which is equal to बेटा माइनस, तो ये फॉर्मूला है आपका कॉस टू ए का, मैंने लिखाया था आपको इससे पहले क्वेश्चन में कि कॉस टू एक्स क्या होता है, तो एक बार देख लेते हैं, cos square x minus sine square x.
Cos square x minus sine square x आपका होता है बेटा cos square x minus sine square x होता है कॉस टू एक्स। कितना होता है बेटा? Cos two x. तो अब हमें इसमें ये ही इंप्लीमेंट कर देना है, minus cos minus cos two x minus cos two x बेटा। तो अब हमने यहां पर देखा ये आपका साइन माइनस एक्स क्या होता है, माइनस साइन एक्स होता है। It means minus two sine x into cos two x upon, और बेटा डाउन में भी क्या है, माइनस कॉस टू एक्स। तो माइनस से बेटा माइनस कैंसिल और कॉस टू एक्स से आपका कॉस टू एक्स कैंसिल, तो क्या बचेगा बेटा आपका, ये बचेगा two sine x, two sine x, और ये ही है आपकी राइट हैंड साइड। तो इस तरह से हम कह सकते हैं कि बेटा हमने लेफ्ट हैंड साइड को राइट हैंड साइड के इक्वल क्या कर दिया बेटा, प्रूफ कर दिया। लेफ्ट हैंड साइड को राइट हैंड साइड के इक्वल क्या कर दिया बेटा, प्रूफ। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं question number twenty one, question number twenty one. तो देखते हैं बेटा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन की लेफ्ट हैंड साइड को। लेफ्ट हैंड साइड जो है इस क्वेश्चन की वो है बेटा cos four x plus cos three x plus cos two x plus cos two x upon sine four x plus sine three x plus sine two x plus sine two x, जिसको प्रूफ करना है आपको कॉट थ्री एक्स। तो बेटा बहुत ही इजी क्वेश्चन है, बस थोड़ा सा लेंदी है। आपको क्या करना है इसमें, आपको क्या करना है इसमें, आपको cos C plus cos D वाली फॉर्म बनानी है और नीचे sine C plus sine D वाली फॉर्म बनानी है, और इस तरह से बनानी है कि एंगल्स का हाफ हो जाए, एंगल्स का हाफ हो जाए। जैसे यहाँ पे four x plus three x, seven x upon two, half नहीं होगा, तो हम क्या करेंगे बेटा कॉस थ्री एक्स को साइड में कर देंगे, यहाँ पे हम इसको इस थ्री को साइड में कर देंगे, विच इज इक्वल टू देखो sine four x plus cos two x, cos two x को मैं एक साथ ले आया और बचा क्या आपका बेटा cos three x, okay upon. इसी तरह से मैंने डेनोमिनेटर में क्या किया बेटा, sine four x plus sine two x plus sine three x को मैं ले गया बाद में, थर्ड टर्म बना दी मैंने साइन थ्री एक्स। अब क्या करेंगे बेटा, यहां पर हम अपना फॉर्मूला पुट कर दीजिए इन दो के लिए, इन दोनों पे आप cos C plus cos D implement कीजिए, यहाँ पे sine C plus sine D implement कीजिए। तो करते हैं बेटा cos C plus cos D, two cos four x plus two x, six x upon two, it means three x into cos four x minus two x, two x, two x upon two, it means बेटा कॉस एक्स आपको मिलेगा, प्लस कॉस थ्री एक्स आपका है ही अलग, कॉस थ्री एक्स है ही अलग। सेम ऐसे ही हम नीचे करेंगे, two sine C plus sine D में आपका sine four x plus two x upon two, six x upon two, it means three x. और यदि बात की जाए बेटा नेक्स्ट, तो ये आपका हो जाएगा cos sine four x, sine four x minus two x, two x, two x upon two, it means cos x. और थर्ड टर्म आपकी साइन थ्री एक्स यहाँ पर है ही। तो यहाँ हमने देखा बेटा, यहाँ हमने देखा कि हमें कॉस थ्री एक्स तो ऊपर कॉमन है, क्या है बेटा ऊपर कॉमन है आपका cos three x, cos three x common है, तो यहाँ बचा बेटा two cos x, two cos x plus one, और डेनोमिनेटर में देखिए बेटा साइन थ्री एक्स कॉमन है, क्या कॉमन है, साइन थ्री एक्स कॉमन है, साइन थ्री एक्स कॉमन आ गया, तो यहाँ बचा बेटा two cos x plus one. Okay बेटा, इस तरह से हमने कॉमन लेने के बाद देखा कि two cos x plus one से आपका two cos x plus one cancel हो गया और आपके पास बचा cos three x upon sine three x which is equal to, इसको लिख सकते हैं बेटा हम cot three x, cot three x. और ये ही आपको प्रूफ करना था लेफ्ट हैंड साइड को लेकर के, राइट हैंड साइड आपकी क्या है कॉट थ्री एक्स। और इस तरह से हम कह सकते हैं कि आपने लेफ्ट हैंड साइड को राइट हैंड साइड के इक्वल क्या कर दिया बेटा, प्रूफ कर दिया। ओके बेटा, नेक्स्ट हम बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 22, क्वेश्चन नंबर 22। तो बेटा ज्यादा टाइम ना लेते हुए बस मैं आपको इसे एक्सप्लेन करता हूं कि ये है आपका cot x into cot two x minus cot two x into cot three x minus cot three x into cot x. अब ये आपके आगे बेटा कुछ अलग टाइप के क्वेश्चंस, कौन से क्वेश्चन आ गए, अलग टाइप के क्वेश्चन आ गए। तो इनके लिए बेटा हम आगे फॉर्मूले करेंगे और तब इन क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे। आप अब इस तरह से हमने आज पार्ट टू में काफी क्वेश्चंस कवर किए हैं, वीडियो भी काफी बड़ी बन गई है। तो आगे हम लेकर के आएंगे इस क्वेश्चन का पार्ट थर्ड, जिसमें हम कंप्लीट कर देंगे इस एक्सरसाइज को। तो बेटा हमारे YouTube channel o2ndigitaleducation को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और साथ के साथ बेटा अपने सिलेबस को भी टाइम से कंप्लीट कीजिए। थैंक यू बेटा।